अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। स्टूडेंट हम लोग चैप्टर नंबर थर्टीन स्टडी कर रहे थे जिसका नाम है करंट Electricity, और करने जा रहे हैं वो कुछ इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल्स हैं और ये न्यूमेरिकल रिलेट करेंगे हमारे लास्ट टॉपिक से। और लास्ट टॉपिक जो हमने स्टडी किया है वो Resistance का किया है, और, अ, Resistance में हमने देखा था कि dependence of Resistance upon temperature and physical dimension. तो स्टूडेंट अगर आपको, अ, वो फार्मूलाज, अ, याद हो तो हम फिर इन न्यूमेरिकल्स को बआसानी कर लेंगे। तो स्टूडेंट, अ, पहले न्यूमेरिकल की तरफ बढ़ते हैं। Numerical number 17, book page number 109, और बहुत मुख्तसर सा न्यूमेरिकल है। कहा जा रहा है find the Resistance at 50 degree of a copper wire. कहा जा रहा है कि कॉपर वायर की आप क्या कैलकुलेट करें, Resistance कैलकुलेट करें, और कितने डिग्री पर कैलकुलेट करनी है, ये हमें करनी है 50 डिग्री पर कैलकुलेट करनी है। अब स्टूडेंट, अ, अगर आपको Resistance मालूम करनी है किसी टेम्परेचर पर तो ये आपके पास होगी स्टूडेंट आर टी, मतलब आपने जो कैलकुलेट करना है वो क्या करना है, आर टी कैलकुलेट करना है। और टेम्परेचर जो गिवन है आर टी का वो कितना है, वो स्टूडेंट आपके पास 50 डिग्री टेम्परेचर गिवन है। तो ये हमारे पास टेम्परेचर टी होगा फिर। और मटेरियल जो दिया, मटेरियल क्या है, कॉपर का मटेरियल है, इससे आपको रॉ मिल सकती है और साथ-साथ इसके नाम से अल्फा मतलब रेजिस्टिविटी और टेम्परेचर कोफिशिएंट ऑफ Resistance, ये दोनों चीज़ें आपको मिल सकती हैं इससे। फिर बोल रहे हैं two, uh, M M millimetre in diameter and three, uh, metre long. ये स्टूडेंट आपको डायामीटर दिया गया है और ये क्या दी गई है, इसकी लेंथ गिवन है। तो स्टूडेंट ये मुख्तसर सा सवाल है, डेटा बनाते हैं और सोल्यूशन देखते हैं कैसे होगा। तो पहले हम डेटा की तरफ आते हैं। डेटा में हमसे आर टी रिक्वायर्ड है पूछा गया है, और टेम्परेचर कितना है हमारे पास 50, और डायामीटर है टू एम एम, तो हमने इसको मीटर में चेंज किया, डिवाइडेड बाय 1000 कर दिया। क्यों? क्योंकि 1 मीटर जो होता है हमारे पास वो 1000 एम एम के इक्वल होता है।
आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट, फिर हमें लेंथ दी थ्री मीटर की तरफ बढ़ें तो स्टूडेंट सॉल्यूशन की पहले टेक्निक आपको बता देते हैं। टेक्निक क्या है? In this type of questions area, diameter and radius are linked together. इस तरह के सवाल में जो एरिया, डायमीटर और ये शायद लास्ट टाइम भी मैंने बताया हो आपको, ये लिंक करते हैं एक दूसरे के साथ। कैसे? ऐसे, मतलब अगर आपको रेडियस दिया जाए तो आप उससे एरिया, और एरिया दिया जाए रेडियस, रेडियस से डायमीटर, डायमीटर से रेडियस कैलकुलेट करते हैं। मतलब ये तीनों वैल्यूज कर सकते हैं, कैलकुलेट कर सकते हैं। अब स्टूडेंट सॉल्यूशन की तरफ आते हैं तो सॉल्यूशन में हम देखेंगे कि as we know that R T किसके इक्वल होता है? आर टी इक्वल होता है R naught one plus alpha delta T. Student alpha मैंने कहा था मटेरियल के नाम से आएगा, इसकी वैल्यू अभी लिख दी जाएगी कॉपर के लिए। अच्छा, डेल्टा टी हमेशा याद रखिएगा स्टूडेंट, डेल्टा टी होगा final temperature minus initial temperature, मतलब टी फाइनल होगा, इनिशियल कितना होगा इस बात को याद रखिएगा, हमारे टॉपिक का इनिशियल जीरो है। मतलब आप यूँ बोल सकते हैं डेल्टा टी की वैल्यू फिर वही होगी जो किसकी वैल्यू है, जो गिवन टेम्परेचर की वैल्यू है। मतलब जो हमें टेम्परेचर गिवन होगा, टेम्परेचर दिया जाएगा, वो जो वैल्यू होगी वही वैल्यू किसकी होगी हमारे पास, हमारे पास टी या डेल्टा टी की वैल्यू होगी। मसला है अगर आर टी कैलकुलेट करना है तो हमारे पास are not नहीं है, पहले ये फाइंड करना पड़ेगा। तो are not की वैल्यू क्या होगी, फॉर are not काम करते हैं, सिंस are not होता है रो एल ओवर ए। अब हो सकता है कुछ स्टूडेंट यहाँ पर ये सोचें कि ये तो फॉर्मूला are का था, ये are not थोड़ी था। अच्छा, अब are not क्या है, Resistance है, लेकिन are not है resistance at zero degree. R naught क्या है, resistance at zero degree students. तो अगर ये Resistance एट जीरो डिग्री है तो स्टूडेंट हमने जो आर पढ़ा था वहाँ तो इसका जिक्र नहीं किया था कि ये Resistance जीरो डिग्री पर है। तो स्टूडेंट क्योंकि हमारा वहाँ टॉपिक नहीं था इसलिए हमने इसका जिक्र नहीं करा था। ये आर लिखें या are not लिखें एक ही बात है। मतलब ये जो Resistance इस फॉर्मूले से आती है रो एल ओवर ए से, इन एक्चुअल ये are not ही होती है। क्यों? क्योंकि जब आप रो की वैल्यू देखेंगे चार्ट में पेज नंबर 91 पे। तो स्टूडेंट वहाँ पर हाँ, इस चार्ट के ऊपर एक लाइन लिखी हुई होगी, यहाँ लिखा होगा value of resistivity and resistance, coefficient of resistance मतलब रो और अल्फा एट ज़ीरो डिग्री, यहाँ लिखा होगा एट ज़ीरो डिग्री। ये वैल्यूज कितने डिग्री पर हैं? एट ज़ीरो डिग्री सेल्सियस पर हैं। तो पता ये लगा कि अगर यहाँ पर आप रॉ की वैल्यू ज़ीरो डिग्री सेल्सियस पर डालेंगे तो जो रेजिस्टेंस निकलेगी वो भी किस पे निकलेगी? ज़ीरो डिग्री पर। तो अब हमारा क्योंकि टॉपिक है ये, तो हम इसको अब यहाँ पर are not show करेंगे। अब स्टूडेंट आगे बढ़ते हैं, वैल्यू पुट करते हैं। Where rho is the resistivity and its value depends upon material of conductor, ये बता दिया मैंने आपको। फॉर कॉपर, कॉपर की वैल्यू कितनी होती है? 1.6 एक्सपोनेंट माइनस 8 ओहम मीटर होती है। तो स्टूडेंट्स are not ये हमारे पास फिर हो जाएगा one point six exponent minus eight, length की वैल्यू हमने थ्री पुट करी और एरिया में नहीं पता तो हमने पाई आर स्क्वायर रख दिया। अब स्टूडेंट are हमारे पास क्या होता है? आर होता है डी बाय टू, तो आर की जगह हमने क्या पुट करा? डी बाय टू यहाँ पर पुट करा। और अगर हम डी की वैल्यू पुट करें तो टू टेन पावर माइनस थ्री थी, और इसको स्टूडेंट डिवाइड करेंगे तो टू से टू क्या हो जाएगा? कैंसिल होगा। तो सिंपल ये माइनस थ्री टू से मल्टीप्लाई होगा पावर से, तो ये हो जाएगा माइनस सिक्स। अगर हम इसको डिवाइड करके कैलकुलेट करें तो माइनस सिक्स पूरी वैल्यू को मल्टीप्लाई कर देते हैं इसको इससे और डिवाइड करते हैं तो देखते हैं क्या रिजल्ट आता है। रिजल्ट आया are not का 0.01527 ओहम्स। मतलब स्टूडेंट के ज़ीरो डिग्री पर जो रेजिस्टेंस है हमारे पास वो कितनी है? वो हमारे पास 0.01527 के इक्वल है। अगर इस वैल्यू को सब्स्टिट्यूट किया जाए कहाँ पर, इक्वेशन नंबर, इक्वेशन नंबर वन में, तो हमारे पास आर टी क्या आएगा? <clears throat> हमारे पास आर टी आ जाएगा 0.01527, वन अपनी जगह पर। ये वैल्यू अल्फा की है फॉर कॉपर, और मैंने कहा था कि डेल्टा टी कैसे कैलकुलेट करेंगे <clears throat> स्टूडेंट, टी माइनस ज़ीरो करेंगे तो टी हमारे पास 50 है और हमने माइनस ज़ीरो कर दिया, तो आर टी या आर फिफ्टी हमारे पास क्या आया? अगर आप गौर करें तो मैंने इसको इससे मल्टीप्लाई करा है और फिर इन इसमें वन ऐड करा तो 1.195 और मल्टीप्लाई बाय दिस, तो हमारे पास जो वैल्यू आ गई वो कितनी आ गई स्टूडेंट्स?
वो ये वैल्यू कैलकुलेट हो गई। तो ये हमारा क्या है स्टूडेंट, आंसर है कि 50 डिग्री पर कितनी होगी, 0.01824। अच्छा, यहाँ पर आप आंसर को रोककर वेरीफाई भी कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू थ्योरी। अगर आप गौर करें स्टूडेंट तो थ्योरी के अकॉर्डिंग हमारे पास आ, हमें कहा जाता है कि टेम्परेचर के इंक्रीज करने से रेजिस्टेंस क्या होती है, इंक्रीज होती है। तो अब आप ये चेक कीजिए क्या टेम्परेचर ज़ीरो डिग्री पर कितनी आई है। ज़ीरो डिग्री पर 0.01527 है और 50 डिग्री पर कितनी है, ये कितने डिग्री पर है, 50 डिग्री पर है। 50 डिग्री पर रेजिस्टेंस कितनी है यही, तो स्टूडेंट 50 डिग्री पर है 0.01824। अब आपसे अगर पूछा जाए कि इन दोनों को कंपेयर करें कौन सी ज़्यादा है कौन सी कम है, तो आप बोलेंगे 50 डिग्री पर ज़्यादा है और 0 डिग्री पर सेल्सियस पर क्या है, कम है। तो स्टूडेंट हमने भी यही पढ़ा है कि टेम्परेचर इंक्रीज करने से रेजिस्टेंस क्या होती है, इंक्रीज होती है। और यहाँ हमने देख भी लिया कि 50 डिग्री पर इंक्रीज हो गई थोड़ी सी as compare to 0 degree Celsius. तो स्टूडेंट ये हमारा पहला न्यूमेरिकल था। नेक्स्ट न्यूमेरिकल की तरफ बढ़ते हैं और ये भी न्यूमेरिकल नंबर 18 और पेज नंबर 109 पर ही है। नेक्स्ट न्यूमेरिकल है और कहा जा रहा है the resistance of a tungsten wire. Student tungsten wire की क्या मौजूद है हमारे पास, रेजिस्टेंस मौजूद है। अब कौन सा वायर है हमारे पास, टंगस्टन वायर गिवन है और इसकी रेजिस्टेंस दी गई है कितनी, used in the filament of 60 watt bulb. अगर आपने बल्ब देखे हो स्टूडेंट्स, अगर आपने बल्ब्स को देखा हो, 60 वॉट बल्ब है ये, तो बल्ब के अंदर एक वायर स्पायरल हुआ हुआ होता है। अगर मैं आपको डायग्राम बनाने की कोशिश करके समझाने की कोशिश करूं तो इस तरह से एक वायर वायरल होता है किसके अंदर, बल्ब के अंदर। ये जो वायर है ये किस, किस मेटल का होता है, ये टंगस्टन का होता है। इसको आप पीरियोडिक टेबल में भी देख सकते हैं स्टूडेंट, डब्ल्यू इसकी सिंबल होती है, आपको बी ग्रुप के अंदर ये मिल जाएगा। बोल रहे हैं उसके अंदर ये वायर इस्तेमाल किया है, उसकी पावर कितनी है, 60 वॉट है। इस 240, इसकी रेजिस्टेंस कितनी है, 240। When the bulb is hot at temperature 2020 degree, 2020 degree. Student जब ये हॉट हुआ हुआ है कितने टेम्परेचर पर, 2020 डिग्री पर जब ये गर्म है तो इसकी Resistance कितनी है? 240 है। बोल आगे कह रहे हैं what would be what would you estimate its resistance at 20 degree. बोल रहे हैं आप इसकी कितनी Resistance कैलकुलेट करेंगे, कितने डिग्री पर? 20 पर। स्टूडेंट एक आ, सीधा सा क्वेश्चन है, टंगस्टन फिलामेंट है बल्ब के अंदर और उसकी Resistance 240 है 2020 डिग्री पर। बोल रहे हैं 20 डिग्री पर उसकी क्या करें Resistance. क्वेश्चन देखें, डेटा में बनाता हूँ। डेटा में स्टूडेंट आपको Resistance दी 2020 पर 240 और आर ट्वेंटी पर आपसे कैलकुलेट करने का कहा, इसके अलावा आपके पास कुछ भी मौजूद नहीं है। अब स्टूडेंट गौर करें तो एक आर टी गिवन है, ये आर टी है अब, और दूसरा आर टी कैलकुलेट करना है, मतलब एक टेम्परेचर पर Resistance गिवन है और एक टेम्परेचर पर कैलकुलेट करनी है। लेकिन इससे पहले वाले क्वेश्चन में आपको डायमीटर दिया था, लेंथ दी थी, और इन दोनों से आपने क्या कैलकुलेट करा था स्टूडेंट? इन दोनों से आपने are not calculate करा था, क्योंकि हमारे पास जो फॉर्मूला है आर टी का उसके अंदर कुछ ऐसे ही है कि आर टी इक्वल है हमारे पास R naught one plus alpha delta T. अब स्टूडेंट्स डेल्टा टी तो हमारे पास मौजूद होता है, ठीक है, टेम्परेचर दिया तो जो टेम्परेचर है उसमें से ज़ीरो माइनस कर देंगे, अल्फा भी हमारे पास कांस्टेंट गिवन होता है, क्या नहीं होता? Are not नहीं होता। तो अब ये दूसरा तरह का सवाल आया, पहले क्वेश्चन में आपको डी और एल गिवन था to find the value of R naught, और अब आपके पास गौर करें तो एक आर टी टेम्परेचर गिवन है, ठीक है, ये भी क्यों दिया गया है, क्या मालूम करने के लिए? Are not. अब टेक्निक देखे थे कैसे करेंगे इसको, पानी होगा, सोल्यूशन की तरफ बढ़ते हैं स्टूडेंट। तो हम जानते हैं आर टी किसके इक्वल होता है, R naught one plus alpha delta T. आप पहले क्या करें स्टूडेंट, यहाँ पर इसी फॉर्मूले में are not calculate करने के लिए आर टी की जगह आर ट्वेंटी पुट कर दें फॉर are not. तो हमने आर ट्वेंटी ट्वेंटी देखें यहाँ पर पुट करा क्योंकि इसकी वैल्यू हमें गिवन है, ठीक है। तो नेक्स्ट स्टेप में हम इसकी वैल्यू पुट करेंगे, 240 आ गई, ये 240, ये are not अपनी जगह पर वन प्लस अल्फा कितना है zero point double zero four six और डेल्टा टी कितना है 2020। मल्टीप्लाई करते हैं, आंसर कितना आया स्टूडेंट, इन दोनों को मल्टीप्लाई करके वन में ऐड करा तो 10.292, ये वैल्यू मल्टीप्लाई हो रही है, यहाँ आके क्या हो जाएगी डिवाइड। तो नेक्स्ट स्टेप में इसको क्या करते हैं हम डिवाइड कर देते हैं। जैसे ही हम इसको डिवाइड करेंगे स्टूडेंट्स तो हमारे पास are not की वैल्यू आएगी 23.319। गौर कीजिए स्टूडेंट, इसी फॉर्मूले को यूज़ किया है फॉर फाइंडिंग are not. क्यों? क्योंकि आपको आर टी की वैल्यू गिवन थी, एक टेम्परेचर पर इसकी वैल्यू गिवन थी। अब आगे बढ़ते हैं और आर टी देखते हैं कैसे कैलकुलेट करेंगे। इसी वैल्यू को सब्सटीट्यूट कर दें इक्वेशन नंबर वन में स्टूडेंट्स। अब आप गौर करें, are not हमने कैलकुलेट करा 23.319, ये वैल्यू हमारे पास यहाँ आ गई, ठीक है, वन अपनी जगह पर अल्फ़ा, ठीक है, आ, अल्फ़ा की जगह इसकी वैल्यू जो टंगस्टन के लिए zero point double zero four six, और टेम्परेचर यहाँ आएगा ये वाला ट्वेंटी, ट्वेंटी माइनस ज़ीरो करेंगे स्टूडेंट क्योंकि डेल्टा टी यही है, तो ट्वेंटी माइनस ज़ीरो करने पर क्या होगा, ठीक है, ट्वेंटी आएगा क्योंकि इनिशियल टेम्परेचर हमारे पास क्या है, फिक्स है, ठीक है, ये मैंने आपको बार बार बताया। अब स्टूडेंट अगर हम इसको कैलकुलेट करें, इन दोनों को मल्टीप्लाई करने पर रिजल्ट आया 0.092, इसको वन में ऐड करेंगे तो आ जाएगा 1.092 और मल्टीप्लाई करा 23.319 से, तो हमारे पास रिजल्ट कैलकुलेट हुआ कितना, 25.4। तो हमारे पास स्टूडेंट ये दूसरा आंसर है, ठीक है, 25.4। एक और न्यूमेरिकल की तरफ चलते हैं, वो भी ऐसा ही है numerical, numerical problem number 22, page number 109। Student अगर इसको देखें हम तो कहा जा रहा है resistor is made by winding on a spool of 40 metre long, 40 metre length of constant turn. बोल रहे हैं एक वाइंडिंग करके, ठीक है, अब ये वाइंडिंग का लफ्ज क्या है, और एक स्पूल है, स्पूल आप समझ लें जैसे ये एक स्पूल है, जैसे कोई रॉड होती है इस तरह, इसके ऊपर वायर को स्टूडेंट्स वाउंड किया कुछ इस तरह, इस तरह से वाउंड किया। अब स्टूडेंट वायर को वाउंड करा, मतलब लपेट दिया, इस लपेटने को बोलते हैं वायर की वाइंडिंग। तो वाइंड कर दिया और उसकी लेंथ कितनी इस्तेमाल हुई, 40 मीटर रेजिस्टेंस बनाने के लिए।
इससे Resistance बन गई। ऑफ कॉन्स्टेंटन स्टूडेंट ये एलॉय है, ठीक है, दो मेटल्स का एलॉय क्या होता है, जब आप डिफरेंट, मैंने कहा ये एलॉय है, एक तो हमारे पास प्योर मेटल्स होती हैं जैसे आयरन, ठीक है ना, एल्युमिनियम, कॉपर, गोल्ड, सिल्वर, एक होता है एलॉय। एलॉय बनाई जाती हैं मेटल्स को मिक्स करके, जैसे ब्रास का नाम सुना है आपने, स्टील का नाम सुना है आपने, इसी तरह ये कॉन्स्टेंटन सुन रहे हैं आप। इसमें 60% निकल है और 40% क्या है, कॉपर है, और इसका इस्तेमाल ही स्टूडेंट जो है इलेक्ट्रिकल Resistance बनाने के लिए किया जाता है। फिर बोल रहे हैं वायर ऑफ डायामीटर 0.8 एम एम, इसका डायामीटर कितना है, 0.8 एम एम है। फिर कहा जा रहा है calculate resistance of the wire at, at 0 degree and 50 degree. बोल रहे हैं आप Resistance कैलकुलेट करिए इसकी 0 डिग्री पर और 50 डिग्री पर। अज्यूम रो एट 0, कहा अज्यूम कर लें रो को 0 पर। ये मैंने आज के पहले Numerical में आपको 17 Numerical में बात समझाई कि जो रो की वैल्यू होती है स्टूडेंट हमारे पास, वो होती ही कितने टेम्परेचर पर है, 0 डिग्री पर होती है। अब स्टूडेंट ये Numerical बिल्कुल 17 से, अ, मैच करता हुआ है, उसके अंदर 0 डिग्री पर आपसे पूछी नहीं थी लेकिन कैलकुलेट की थी आपने, ठीक है। यहाँ पर 50 डिग्री पर आर टी पूछा गया तो इसको कर लेंगे, इसको आर फिफ्टी बोल सकते हैं। और यहाँ पर जो 0 डिग्री पर है वो क्या कहलाएगी, are not कहलाएगी। हाँ, डेटा बनाएंगे, डेटा में लेंथ थी 40 मीटर, डायमीटर 0.8 था, 1000 से क्या कर दिया स्टूडेंट्स, इसको डिवाइड करा तो 8 exponent, 8 exponent minus 4 metre. Are 0 degree calculate करना है, आर कैलकुलेट करना है, सॉल्यूशन की तरफ बढ़ते हैं। आर 0 डिग्री कैसे होगा या are not कैसे होगा student, R naught rho L over A, where rho is the resistivity and its value depends upon material of conductor for constantan. इसकी वैल्यू कितनी है, इसकी वैल्यू है 149 10 पावर माइनस 8 ओम। गौर से देख सकते हैं स्टूडेंट, मैंने कहा इसको Resistance बनाने के लिए यूज किया जाता है, तो इसकी रेजिस्टिविटी की वैल्यू भी क्या है, बहुत ज़्यादा है अगर आप दूसरे मटेरियल से इसको क्या करें, कंपेयर करें। जैसे कॉपर 1.6 है, सिल्वर 1.52 है, ये 149 वैल्यू है। अगर आप ये कैलकुलेट करेंगे तो कैसे, रॉ की वैल्यू हमने पुट की ठीक है, 49 और 10 पावर माइनस का स्टूडेंट 49 है ये, minus eight, forty divided by pi r square. Length हमारे पास 40 है और एरिया पाई आर स्क्वायर. अगर हम डी की वैल्यू पुट करें स्टूडेंट, आर की जगह हो जाएगा डी अपॉन टू, और डी की वैल्यू अगर पुट कर दें तो D eight exponent minus four है, ये टू और फोर डिवाइड होंगे तो फिर कुछ आंसर हमारे पास आएगा ये मल्टीप्लाई डिवाइड करके डिनोमिनेटर की वैल्यू का। और अगर हम ये मल्टीप्लाई डिवाइड कर दें, मल्टीप्लाई डिवाइड करें तो आंसर आता है thirty eight point nine eight seven. ये हमारा पहला आंसर है। अब अगर आर टी कैलकुलेट करना है स्टूडेंट तो आर टी का फॉर्मूला होता है R naught one plus alpha delta T. R naught की वैल्यू हमने कितनी कैलकुलेट करी, 50 पर करना है तो टी की जगह 50 डिग्री सेल्सियस, और आर नॉट की वैल्यू कितनी कैलकुलेट की हमने, thirty eight point nine eight seven nine. और स्टूडेंट वन अपनी जगह पर plus zero point zero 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 one, ये हमारे पास अल्फा है कांस्टेंट टन का, मल्टीप्लाई बाय 50, और 50 का था हमारा टेम्परेचर था। स्टूडेंट मल्टीप्लाई करा इन दोनों वैल्यू को मल्टीप्लाई करके वन क्या कर लिया ऐड, तो क्या रिजल्ट बना ये। इसको मल्टीप्लाई करेंगे 38.9879 से तो आंसर जनरेट होगा स्टूडेंट 39.01 ओम। इसको भी आप अगर वेरीफाई करें स्टूडेंट यहीं पर तो आप चेक कर सकते हैं कि 50 डिग्री पर आंसर ज़्यादा है और 0 डिग्री पर यही आंसर क्या है आपके पास कम है। तो पता ये लगा कि टेम्परेचर बढ़ने से इस न्यूमेरिकल में भी क्या पता लगा, टेम्परेचर बढ़ने से Resistance क्या हो जाती है स्टूडेंट्स, बढ़ जाती है। तो ये तीन न्यूमेरिकल स्टूडेंट आज की क्लास में हमने परफॉर्म किए, जिनमें हमें ये बताया गया कि अगर आप टेम्परेचर को इंक्रीज कर देंगे तो आपका जो Resistance है वो भी क्या हो जाएगी, इंक्रीज कर जाएगी। मतलब ये रिलेट करते थे temperature dependence Resistance, dependence of Resistance upon temperature के टॉपिक से। स्टूडेंट उम्मीद करता हूँ आज का सेशन, आज का लेक्चर आपको समझ में आया होगा। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में कुछ नए टॉपिक के साथ मिलेंगे।